Hello everyone, computer is my passion में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम आप लोगों को MS Word में print out निकालना सिखाएंगे, किस तरीके से आप कोई भी लेटर या एप्लीकेशन या रिज्यूम जो भी बनाए हुए हैं तो MS Word में किस तरीके से आप print out निकाल सकते हैं। तो आज हम आप लोगों को print out निकालना सिखाएंगे। तो चलिए फिर हम देखते हैं, कंप्यूटर स्क्रीन की ओर चलते हैं और आज आप लोगों को print out निकालना सिखाएंगे एक सिंपल तरीके से कि print out किस तरीके से आप निकाल सकते हैं। तो फिर चलिए। तो दोस्तों ये हम कंप्यूटर स्क्रीन पे आ चुके हैं और अब हम अपने सिस्टम के अंदर या कंप्यूटर के अंदर जहाँ पे भी एप्लीकेशन या लेटर जो या रिज्यूम जो भी कुछ रखे हुए हैं हम उसमें चलते हैं। तो चल चलिए फिर चलते हैं। तो हम डेस्कटॉप में जैसा कि हम रिज्यूम बनाए हुए हैं तो उस पर चलते हैं हम। तो ये अब रिज्यूम पे क्लिक करते हैं और इस रिज्यूम को हम print out निकालते हैं। तो इस तरीके से ये ओपन हो गया और ये हमारा रिज्यूम है। तो इस रिज्यूम के यदि हमको print out निकालना है तो किस तरीके से आप निकाल सकते हैं। इससे पहले हम रिज्यूम बनाना सिखाए थे तो रिज्यूम तो हम बना लिए हैं। अब रिज्यूम बनाने के बाद हम print out किस तरीके से निकाल सकते हैं आज उसके बारे में हम बताते हैं। तो print out निका, निकालने के लिए सबसे पहले हमको चलना होगा विंडो में, इसमें ऑफिस बटन पे। ऑफिस बटन पे हम आ गए, क्लिक करते हैं। ये हमारे सामने कुछ ऑप्शन खुल करके आ गया। अब इसमें हम printoption में चलेंगे। तो ये हम printoption में आ गए, क्लिक करते हैं printoption पे। ये हम printoption पे क्लिक किए। ये जो हमारे सामने एक बॉक्स खुल करके आया है इसको हम कहते हैं डायलॉग बॉक्स। ये हमारे सामने जो खुल करके आया है वो हमारा है डायलॉग बॉक्स। अब इसमें ऑप्शन है, आज हम उस ऑप्शन के बारे में जानते हैं या जानेंगे किस क्या-क्या ऑप्शन का यूज है या क्या-क्या है इसके, उसके बारे में बताते हैं। सबसे पहले आपका सबसे ऊपर में है प्रिंटर, प्रिंटर नेम। जैसे आपके सिस्टम या कंप्यूटर के साथ जो प्रिंटर कनेक्ट होगा उस प्रिंटर का नाम दिखाएगा। यहाँ पे जो जितने प्रिंटर कनेक्ट होंगे, एक या एक से अधिक प्रिंटर अगर कनेक्ट है तो सभी प्रिंटर के नाम दिखाएंगे। तो यहाँ पे जैसे कि हम कॉर्नर में जब क्लिक करेंगे, यहाँ पे ये कॉर्नर पे क्लिक करेंगे तो जो भी प्रिंटर कनेक्ट होगा हमारे सिस्टम से तो उस प्रिंटर का नाम यहाँ पे शो करने लगेगा। अब जिस print, print out, printer से हमको print out निकालना होगा तो उससे हम निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए किसी एक को हम सेलेक्ट करना चाहते हैं कि इससे Print निकालना है या इससे print out निकालना है या इससे, तो जिससे जिस किसी से निकालना होगा तो उसको हम सेलेक्ट करेंगे, वो हमारा प्रिंटर सेलेक्ट हो जाएगा। जब हम print out कमांड देंगे तो वो कमांड हमारा उस प्रिंटर से निकलेगा। जैसे हम सेलेक्ट कर लिए, उसके बाद यहाँ पे प्रॉपर्टीज़, ये प्रॉपर्टीज़, ये प्रिंटर का प्रॉपर्टी बताएगा, उसके अंदर कौन-कौन से ऑप्शन होते हैं, प्रॉपर्टी के बारे में दिखाएगा। तो ये हम यहाँ पे आ गए। उसके बाद यहाँ पे दिया है पेज, यहाँ पे दिया हुआ है पेज, पेज का साइज, पेज का साइज क्या रखना है, आप अपने से यहाँ पे साइज बढ़ा सकते हैं या दे सकते हैं, या ऑटोमेटिक ऑप्शन है, उस ऑप्शन में कौन सा आपको रखना है। जैसे कस्टम साइज, ये कस्टम साइज है पेज का। उसके बाद यहाँ पे लीगल है, लेटर है, टेबल है, सभी ऑप्शन है। तो इसमें अभी हम रख सकते हैं, जैसे हम अभी फ़िलहाल इसको लेटर में लेते हैं, ये सेलेक्ट करते हैं, या लीगल रखेंगे। ये पेज का साइज होता है या फॉर्मेट, ये हमारा पेज का फॉर्मेट होता है या साइज होता है। तो ये पेज के साइज को इस तरीके से हम ले सकते हैं या मैनुअल तरीके से आप टाइप करके ला सकते हैं। तो चलिए हम लेटर ले लेते हैं, ये लेटर ले लिए। यदि आपके विड्थ, चौड़ाई और ये हाइट, लंबाई, चौड़ाई लंबाई अपने से मैनुअल तरीके से आपको बढ़ाना घटाना है तो इस तरीके से आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं। इस तरीके से कम करना है तो कम कर सकते हैं। तो ये हाइट उसका कम हो जाएगा, ये चौड़ाई बढ़ाना है बढ़ा सकते हैं। नीचे ये दो एरो दिए हुए, नीचे करेंगे कम होगा, ये ऊपर की ओर क्लिक करेंगे तो ये अधिक होता जाएगा। तो इस तरीके से आप मैनुअल तरीके से पेज के साइज को एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे दिया हुआ है, यहाँ पे दिया है पोर्ट्रेट और लैंडस्केप। पोर्ट्रेट में आपका ये हमारा पोर्ट्रेट है और ये हमारा लैंडस्केप है। पोर्ट्रेट वर्टिकल, सीधा सीधा रहेगा, वर्टिकल जो हमारा लंबाई लंब पेज हमारा लंबा रहेगा, और लैंडस्केप में क्या हो जाएगा, हमारा पेज चौड़ा। ये जो प्रिंट आउट निकलेगा इस तरह चौड़ चौड़े में निकलेगा, चौड़ा पेज में निकलेगा, और पोर्ट्रेट यदि कर देंगे तो ये हमारा पेज लंबा प्रिंट आउट निकलेगा। तो ये पोर्ट्रेट हो गया, और ये हमारा जिस तरीके से हम क्लिक कर रहे हैं, ये देखिए ये हमारा ये पोर्ट्रेट हो गया। तो इस तरीके से आप इसको भी सेलेक्ट करके आप पेज को कर सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है, पेज कोई प्रिंट आउट निकालना होता है तो उसको चौड़ा चौड़े में निकाला जाता है, और कोई कोई जो प्रिंट आउट निकाला जाता है वो वर्टिकल सीधा रहता है। तो उस कंडीशन में हम इसको सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि पेज जब भी प्रिंट आउट निकाला जाता है तो कोई ज़रूरी नहीं होता है कि हम पेज मतलब जो सी एक वर्टिकल फॉर्म में निकालें। कभी-कभी होता है चौड़ा पेज में भी निकाल, चौड़ाई में भी निकाला जाता है प्रिंट आउट, तो चौड़ाई में निकालना है तो लैंडस्केप करेंगे, और सीधा निकालना है तो पोर्ट्रेट करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे ओके करेंगे, ये हम ओके कर दिए। उसके बाद यहाँ पे पेज रेंज, पेज का रेंज, जैसे मान लीजिए अगर हम पाँच पेज, दस पेज, बीस पेज, जितना भी पेज हम टाइप किए हुए हैं तो उसका रेंज दिखा रहा है कि किस तरीके से आप निकालना चाहते हैं या कितना निकालना चाहते हैं, तो उसके बारे में भी दिया हुआ है। यहाँ पे दिया हुआ है ऑल पेज। ऑल पेज का मतलब जैसे मान लीजिए हम दस पेज हमारा है पेज, तो ऑल पेज को सेलेक्ट कर देंगे तो ये हमारा क्या करेगा, पूरा पेज प्रिंट आउट निकाल देगा, प्रिंट कर देगा। उसके बाद यहाँ पे दिया है करेंट पेज। करेंट पेज, यहाँ पे जब करेंट पेज सेलेक्ट करेंगे तो करेंट पेज जब सेलेक्ट करेंगे तो जिसमें हमारा कर्जर, कर्सर रहेगा, जिसमें कर्सर ब्लैंक करता रहेगा या जो हमारे सामने पेज होम पेज खुला रहेगा या कर्सर जिसमें रहेगा वो हमारा करेंट पेज कहलाता है। तो केवल करेंट पेज को ही प्रिंट आउट ये निकालेगा। उसके बाद यहाँ पेज नंबर, आप दस पेज है उसको पेज नंबर के हिसाब से निकालना चाहते हैं। जैसे दस पेज में हमको पूरा पेज नहीं चाहिए, मान लीजिए हमको पहला पेज निकालना है, फिर चौथा पेज निकालना है, फिर आठवां पेज निकालना है, फिर दसवां पेज निकालना है, तो बीच बीच में यदि हमको निकालना है तो इस तरीके से हम यहाँ पे नंबरिंग दे सकते हैं। वन, उसके बाद यहाँ पे comma three comma five comma eight comma ten, इस तरीके से यदि हमको निकालना है तो हम यहाँ हमारा क्या करेगा, पहला पेज निकालेगा, दूसरे पेज को नहीं निकालेगा, फिर तीसरा निकालेगा, तीसरे पेज के बाद फिर चौथा नहीं निकालेगा, पांचवा निकालेगा, पांचवें के बाद आठवां निकालेगा, आठवें के बाद दसवां निकालेगा। तो ये इस तरीके से निकाल सकते हैं। तो आप पेज को तीन तरीके से प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। या यदि आपका दस पेज है, बीस पेज है, जितना भी है, तो ऑल करेंगे तो ये हमारा पूरा निकल जाएगा। यहाँ पे ऑल कर लेंगे तो पूरा निकल के आ जाएगा हमारे सामने। बीस पेज होगा तो बीसों पेज निकालेगा। करेंट पेज जिसमें कर्सर अगर सेलेक्ट है, जिसमें कर्सर है तो वो हमारा करेंट पेज कहलाता है, तो केवल उसी पेज को निकालेगा। उसके बाद यहाँ पेज नंबरिंग के हिसाब से निकालेगा। उसके बाद करेंट पेज के जस्ट सामने में यहाँ सिलेक्शन दिया हुआ है। कभी-कभी क्या होता है, एक ही पेज हो, करेंट पेज जो हो उसमें से हमको कुछ ही वर्ड या कुछ भी, कुछ ही दो, दो तीन लाइन ही निकालना है और लाइन को हमको नहीं निकालना है, तो उस कंडीशन में हम क्या क्या करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे जिस लाइन को या जिस फॉन्ट को या जिस वर्ड को हमको प्रिंट आउट निकालना है। जैसे एक मान लीजिए दस लाइन में लिखा हो, एक पेज पूरा है, उस पेज में हमको कुछ ही लाइन चाहिए, तो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे उस लाइन को। सेलेक्ट करने के बाद ये हाईलाइट होने लगेगा। उसके बाद सिलेक्शन में क्लिक करेंगे और ओके करेंगे तो जितना हम सेलेक्ट किए थे केवल उतना ही निकल निकलेगा हमारे सामने। फिर उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है नंबर ऑफ़ कॉपी। अब क्या है, जैसे मान लीजिए ऑल पेज निकालना हो या करेंट पेज निकालना हो या पेजेस निकालना हो, नंबर ऑफ़ पेज कौन कौन से नंबर का चाहिए। उसके बाद जैसे मान लीजिए हम ऑल पेज चाहिए तो क्या एक एक पेज निकालना है या उसका दो दो कॉपी निकालना है या तीन तीन कॉपी निकालना है, चार चार कॉपी निकालना है, तो कितने कॉपी निकालना है, एक पेज के कितने कॉपी निकालना है, तो उसके लिए यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे। जैसे वन कॉपी पहले का वन, दूसरे का वन, तीसरे का, मतलब वन वन कॉपी चाहिए तो वन करेंगे, और टू चाहिए तो यहाँ पे टू करेंगे, थ्री करेंगे, फोर। तो अब क्या करेगा, सभी जितने हमारे दस पेज हैं या दो पेज हैं, चार पेज, जितने प्रिंट आउट निकालना है तो हमारा क्या करेगा, अभी चार यहाँ से फोर सेलेक्ट कर दिए तो हमारा चार चार कॉपी उसका निकालेगा।
उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है print वार्ड, किस टाइप का Print Nikalna चाहते हैं, यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, उसमें से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे document properties, document show markup, list of markup, style, building block, interior की, इस टाइप के अगर आपको Print Nikalna है तो इसको आपको सेलेक्ट करना होगा। तो आप जैसे इसमें से कोई सा भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम डॉक्यूमेंट फ़िलहाल निकाल रहे हैं, लेटर या डॉक्यूमेंट बना रहे हैं तो उसको हम डॉक्यूमेंट में रखेंगे। उसके अलावा इस ये सब का भी यूज होता है। जब आप काम करेंगे इसमें तो समझ में आएगा कौन-कौन से होते हैं। जब ऑफिस में इस तरीके से आप निकाल सकते हैं, बिल्डिंग ब्लॉक इंटीरियर के रूप में निकालना है, कोई फॉर्मेट निकालना है, स्टाइलिश निकालना है, list of markup print out निकालना है, तो ये सभी ऑप्शन दिए हुए हैं। तो नॉर्मल हमारा जो है अभी डॉक्यूमेंट हम Print करेंगे तो ये डॉक्यूमेंट में सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद print page in range, page का रेंज दिया हुआ है, ऑड और इवन, इसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं, ऑड और इवन। ऑड में हमारा जो हो जाएगा जो सम और विषम, जिसको हम कहते हैं ऑड और इवन, इवन सम और विषम। ऑड का हो गया जैसे one three five seven nine, ये हमारा ऑड हो गया। और इवन जो हो गया हमारा टू फोर सिक्स। तो ये सीरियल नंबर से आप निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए दस पेज है या हाँ दस पेज है यदि, तो आप ऑड कर देंगे तो हमारा वन पहला पेज निकलेगा, फिर तीसरा निकलेगा, फिर पांचवा निकलेगा, फिर सातवां नंबर निकलेगा, फिर नौवां नंबर निकलेगा। इवन कर देंगे तो दो चार छः आठ दस, जो कि इससे पहले हम ऊपर वाले में बता दिए बताए थे। इस तरीके से आप यहाँ से टाइप करके लिख सकते हैं पेज कौन-कौन से सीरियल नंबर चाहिए, या तो फिर ऑड इवन को सेलेक्ट कर लेंगे। अगर इस तरीके से इस सीक्वेंस में अगर आपको निकालना हो या ज़रूरत पड़ता है तो अगर एक सीक्वेंस में है तो आप उसको भी निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसको निकाल सकते हैं। ऑड इवन का यूज ज़्यादातर होता है जैसे एक पेज के पीछे, जैसे पहले पेज में हमारा पहला पेज है उसी के जस्ट पीछे हमको दूसरा भी निकालना है, तो हम क्या करेंगे, पहले एक साइड का निकालेंगे, पहला निकलेगा, तीसरा निकलेगा, पांचवा निकलेगा, सातवां निकलेगा, नौवां निकलेगा। उसके बाद उसको निकालने के बाद फिर इवन कर देंगे। इवन में हमारा भी पहला जो निकला था उसके पीछे जस्ट पीछे वाले पेज में दूसरा निकल जाएगा, जो तीसरा निकला था उसके जस्ट पीछे चौथा निकल जाएगा, चौथा के जस्ट पीछे पांचवा निकल जाएगा। तो ऑड इवन इस तरीके से सेलेक्ट सेलेक्ट करते हैं तो एक ही पेज में यदि हमको निकालना है तो पहले ऑड निकाल लेंगे, फिर इवन निकाल लेंगे, तो हमारा आगे पीछे प्रिंट आउट। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है पेज पर सीट, यहाँ पे पेज पर शीट दिया हुआ है, कितने पेज पर शीट चाहिए तो यहाँ से भी आप ला सकते हैं।
एक पेज में निकालना है या दो पेज में, चार, छः, आठ, इस तरीके से आप पर सीट निकाल सकते हैं। जो भी आप सेलेक्ट करेंगे, वन कर देंगे तो वन पर कॉपी निकलेगा, टू करेंगे तो टू कॉपी निकलेगा, थ्री मतलब एक कॉपी के एक ही निकलेगा, दो में कर देंगे तो एक जो भी हमारा एक पेज है उसका दो कॉपी निकलेगा, तीन कर देंगे तो एक पेज, एक कॉपी का तीन कॉपी निकलेगा एक पेज का। तो इस तरीके से सिक्स कर देंगे तो एक जो हमारा पेज है उसका छः कॉपी निकल जाएगा सेम। तो इस तरीके से आप यहाँ पे पेज पर शीट सेलेक्ट करके ले सकते हैं। उसके बाद scale to paper size, scale to paper size, यहाँ पे पेपर साइज किस पे, पेज में निकालना चाहते हैं। जैसे नॉर्मल जो हमारा होता है जो ऑफिशियल होता है print आउट निकाले निकाले जाते हैं, जैसे रिज्यूम हो गया, कोई भी लेटर हो गया या एप्लीकेशन हम निकालते हैं, तो ज़्यादातर ए फोर साइज में ही print आउट निकाला जाता है। तो हम यहाँ पे ए फोर सेलेक्ट करेंगे, लेकिन उसके अलावा भी जैसे ए थ्री है तो ए थ्री हमारा जो होगा ए फोर से पेज हमारा बड़ा होगा, ए थ्री से बड़ा लीगल होगा, लीगल से बड़ा टूगल होगा, फिर लेटर होगा, ठीक है, और भी उससे बड़ा है तो नो स्केलिंग कर देंगे, वो अपने अपने हिसाब से एडजस्ट करके जितना बड़ा पेज हो गया जो भी हम दिए हुए हैं उसमें साइज, तो वो अपने हिसाब से निकालेगा। जैसे ए फोर के बाद होता है ए फाइव, ए फाइव हमारा ए फोर से छोटा होगा, जितना संख्या बढ़ते जाएगा वो छोटा होगा, जितना संख्या घटते जाएगा वो हमारा पेज बड़ा होता जाएगा। जैसे ए फोर से ए थ्री बड़ा होगा और ए फोर से ए फाइव जो हमारा है वो छोटा होगा। फिर उसके बाद बी फोर, फिर बी फाइव, ये उससे भी छोटा होगा। तो इस तरीके से छोटा होता जाएगा, इधर आपका ये बड़ा होता जाएगा। उसके बाद ये सभी हम सेलेक्ट कर लिए। चलिए ए फोर साइज हम सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ये हम सेलेक्ट कर लिए और सेलेक्ट करने के बाद हम फिर क्या करेंगे, ओके कर देंगे। तो ये इस तरीके से हम print आउट कहीं भी अगर हमको आवश्यकता है या ज़रूरत पड़ता है या ऑफिस में जब हम काम करते हैं तो अगर आपको कोई print आउट निकालने के लिए देता है या कहता है तो इस तरीके से आप print आउट निकाल सकते हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए thank you and bye.